BGMI दस महीने के लिए इंडिया में बैन था। दस महीने बाद ये वापस आ रहा है, मगर वापस आएगा तो कितने सारे चेंजेस के साथ आएगा, आइए मैं आपको बताता हूं। ये जो सामने से बंदे आ रहे हैं ये बॉट्स हैं गाइस। नए अपडेट के बाद बॉट्स अब गाड़ी चला के आ सकते हैं, अपने टीममेट्स को लेके आ सकते हैं, उसको रिवाइव दे सकते हैं, स्मोक कर सकते हैं, हील कर सकते हैं, यहां तक कि पीक कर सकते हैं, जंप कर सकते हैं। मतलब भाई क्या ही तबाही आने वाली है। नए अपडेट के बाद हर एक गाड़ी में एक स्टोरेज ऐड किया गया है। बैक को ओपन करिए, उसके बाद यहां पर क्लिक करके आप लोग अपने व्हीकल की स्टोरेज को एक्सेस कर सकते हो। यहां पर आप लोग अपनी एमोज रख सकते हो, हीलिंग रख सकते हो, ग्रेनेड्स रख सकते हो। मतलब यार कितना ज्यादा कूल है ये। मैच स्टार्ट होती ही जैसे आप लोग स्पॉन आइलैंड पे जाओगे, आप लोग देखोगे कि आपके हाथ में एक चाकू दे दिया गया है। ये नारियल काटने के लिए नहीं है। एक्चुअली जब आप लैंड करोगे ना तो पहले खाली हाथ रहते थे, बट आपके हाथ में यही रहेगा परमानेंटली। अब इससे आप लोग फाइट ले सकते हो, मतलब गन नहीं मिली तो।
ओके।
मैच स्टार्ट होने से जस्ट पहले आपके पास एक एनिमेशन आएगा पांच सेकंड का, जिसमें आपको आपके पूरे के पूरे टीममेट्स मिलेंगे, उनके नाम मिलेंगे, तो इंटरेक्शन कर सकते हो। और जैसे ही आप लोग प्लेन में बैठोगे, ये देखो कितना ज्यादा कमाल का एनिमेशन इन्होंने ऐड किया। नहीं तो पहले नॉर्मली सीधा ऐसे प्लेन चलती थी। अगर आपने मीरामार मैप खेला है तो ये कार आपको पता होगी, ये BGMI की दुनिया की सबसे फास्टेस्ट कार है जो कि कन्वर्टेबल टॉप के साथ आती है, जिसको आप लोग लगा सकते हो, हटा सकते हो। साइड में एक छोटी बटन है, उसका यूज करके। ये 167 किलोमीटर की हाईएस्ट स्पीड पे रन करती है और इसको अगर इरेंगल में BGMI ने लाया तो BGMI फ्यूचर में बहुत ज्यादा सुपर कार्स के साथ कोलैब करने वाला है। उस कार के साथ ही मॉन्स्टर ट्रक जो कि आपको लिविक मैप में देखने को मिलता था, इसको भी उठा के लेके आया। तो मेरे को अब नहीं समझ में आ रहा है कि इसको लाने की क्या जरूरत थी, बट यार ये काफी ज्यादा सही है, किसी भी चीज को आसानी से पार कर जाता है। पहली बार BGMI ने साइकिल को परमानेंटली ऐड कर दिया गेम के अंदर। जगह जगह पे आपको साइकिल स्टैंड देखने को मिलेंगे जिनके अंदर चार साइकिल्स रहती हैं। ये साइकिल स्टैंड्स पूरे मैप में पांच जगह दिखाई देते हैं, जिनका लोकेशन मैंने आपको इंस्टाग्राम पे अपने दे दिया। जिन्होंने मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया, फटाक से फॉलो करो। साइकिल को आप लोग बूस्ट देके चला सकते हो और इसको देखो यार कितना ज्यादा सही तरीके से गेम दिखाता है, घंटी बजा सकते हो। इवन अगर आपके साथ आपका कोई दोस्त है, खास है या फिर कोई है तो उसको भी बैठा सकते हो। डबल सीटर है भाई। मैं कई सालों से ये गेम खेल रहा हूं और जब भी पेट्रोल पंप पे जाता था बोलता था भाई यार ये किस काम का है नकली शोपीस, मगर अब नहीं, अब पेट्रोल पंप एक्टिव हो चुके हैं गाइस। जस्ट आपको ये पीली वाली लाइंस के अंदर गाड़ी अपनी खड़ी करनी है, एक टोकन आपसे मांगेगा, क्लिक करो, बस आपकी गाड़ी जितनी खाली रहेगी उसके हिसाब से, टाइमिंग के हिसाब से कुछ ही सेकंड्स के अंदर आपकी जो गाड़ी है फुल्ली रिफ्यूल हो जाएगी। तो यार ये कितना ज्यादा फ्यूचरिस्टिक गेम हो चुका है। अब आपको BGMI में जगह जगह ये शॉप देखने को मिलेगी। ये गाड़ी नहीं है, शॉप है जहां पर सेल चलते रहता है, जैसे कि M two four fifty percent off, level three का helmet fifty percent off, eight X fifty percent off, ऐसे यार बहुत सारे इसके अंदर ऑफर्स चलते रहते हैं। ये जो शॉप है आपको 23 लोकेशंस पर पूरे मैप के अंदर मिलेगी, बट ये पांच ही जगह बस स्पॉन होती है, ठीक है, एक बार में पांच ही जगह स्पॉन होती है, तो ये ध्यान में रखना। अगर आप लोग M sixteen A four चलाते थे या फिर चलाते थे म्यूटेंट यानी कि एम के फोर्टी सेवन, तो आपके लिए शॉप के अंदर एक चीज ऐड करी गई है जिसका नाम है फुल ऑटो मोड।
अब यार ये चीज क्या है, आपको बस बाय करनी है। बाय करने के बाद आपका बैग चेक करना है और इसको आपके जो गन है इसके अंदर लगा देना है, ठीक है। ब्रस्ट वाली गन में ही ओनली ऐड होगा, ठीक है। तो अब जब आप लोग फायर करोगे, ये देखो मैंने फायर बटन दबाई और ये ऑटो फायर कर रहा है। अब देखो सच बताऊं तो एम सिक्सटीन ए फोर या फिर एम के फोर्टी सेवन म्यूटेंट किसी को पसंद नहीं आती थी यार, इतनी बेकार गन है, मतलब है तो पावरफुल मगर लोगों को मजा नहीं आता था। तो इस अटैचमेंट को इसीलिए लेके आया है ताकि लोगों को मजा आए, फायर वायर करने में थोड़ा मतलब ठीक ठाक लगे, लोग यूज करना स्टार्ट करें इसको यार। एम टू फोर नाइन या फिर डीपी चलाते हो, एक बहुत ही कमाल का अटैचमेंट मैं आपको दिखाता हूँ। ये है गन शील्ड, जो कि आपको शॉप के अंदर बस पांच कॉइन में मिल जाएगा, जिसको आप लोग बाय कर सकते हो। बाय करने के बाद आपको बैग खोलना है और इसको अटैच कर देना है। वैसे ये परमानेंटली अटैच हो जाता है अगर आपके हाथ में डीपी या फिर एम टू फोर नाइन है, बस इन्हीं दोनों गन में लगता है। ध्यान से देखोगे तो आपको नीचे कुछ तो दिख रहा होगा, नहीं दिख रहा है तो कोई बात नहीं, अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखो, ये जो ब्लैक कलर के दो साइड में शील्ड बने ना, यही है वो अटैचमेंट। तो यार इससे होगा क्या ना कि आपकी जो बुलेट है, मतलब आप जब फायर कर रहे हो तो आपको बुलेट्स कम लगेगी। नहीं अभी समझ में आया, चलो कोई बात नहीं, मैं अपने दोस्त को बोलता हूँ फायर करे, फिर दिखेगा आपको। ये देखो अब मेरे ऊपर वो फायर कर रहा है और उसकी बुलेट्स दिखना, ठीक है। ए ये तो जमीन पे लड़ी, मगर ये देखो, ये देखो कैसे ये जो बुलेट्स है उससे मेरे को प्रोटेक्ट कर रहा है, ठीक है। तो यार ये जो गन शील्ड है काफी ज्यादा कमाल की चीज ऐड हुई है। स्कूल बिल्डिंग्स में ना माइनर चेंजेस हुए हैं जो कि काफी ज्यादा कमाल के हैं। जैसे कि ध्यान से देखोगे तो चार छोटे छोटे यहाँ पर होल्स आपको दिखाई दे रहे होंगे। ठीक मेरे सामने एक होल दिखाई दे रहा है, जस्ट लेफ्ट में दो और होल है। ऐसा BGMI वालों ने इसलिए किया है ताकि इनका जो इनका जो मेन फोकस है भाई वो ई स्पोर्ट्स है। तो यार कॉम्पिटिटिव माहौल बनाने में इससे आसानी होगी। इस टूटी हुई बिल्डिंग को पहचान रहे हो, ये हॉस्पिटल है गाइस। लेफ्ट साइड अगर आप लोग ध्यान से देखोगे तो एक बड़ा सा तोड़ फोड़ हुई है। उसके बाद ऊपर की तरफ भी अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पे भी तोड़ फोड़ हुआ है। तो यार ये इसलिए इन्होंने किया है ताकि इनका, मैंने आपको बताया कि इनका जो पूरा फोकस है ई स्पोर्ट्स पे है, तो ई स्पोर्ट्स फ्रेंडली इन लोग को मैप बनाना है, बिल्डिंग्स बनानी है। बाहर की ब्रोकन वॉल को तोड़ दिया, नीचे ये दीवार को तोड़ दिया, तो they are focusing on sports guys. ये वाली नई लोकेशन जो ऐड करी गई है पूरे मैप के जस्ट नीचे, मिलिट्री बेस के जस्ट नीचे, जहां पर आप लोग कभी गए नहीं होंगे, वहां पर एक नया पोर्ट ऐड किया गया है, इसलिए ताकि ई स्पोर्ट्स जो प्लेयर रहते हैं ना, जब फंस जाते तो उनको रोटेशन मारने में आसानी हो, उनके लिए यहाँ पर नाव भी है। फेरी पियर और मिलिट्री बेस का जो ब्रिज है उसके जस्ट साइड में, ठीक है, ये जो जगह है ना, यहाँ पर ना एक नया पोर्ट ऐड किया है उन्होंने, because बहुत सारे लोग जो ब्रिज कैंप में फंस जाते थे या फिर रोटेशन नहीं दे पाते थे, उनके लिए भाई ये बहुत ज़्यादा फ्रेंडली जगह हो जाएगी। आप लोग ध्यान से देख सकते हो कितना ज़्यादा चेंज हो चुका है ये जगह। बीच में बहुत बड़े बड़े पत्थर भी ऐड कर दिए हैं, यानी कि अगर ब्रिज कैंप अगर आप लोग कर रहे हो तो आपको बहुत संभल के रहना पड़ेगा। एक और बहुत बड़ा चेंज ऐड हुआ है फार्म के जस्ट डाउन साइड, जो बीच में जो मिड सी था ना, अभी नहीं आपको समझ रहा होगा तो अभी देखो यार यहाँ पर आपको समझ जाएगा ये लोकेशन। तो यार यहाँ पर क्या था, पूरी ओपन एरिया थी, राइट साइड पहाड़ है, वहां से पड़ जाती थी, ओपन में जो फंस गया पड़ जाती थी। तो I guess I मैंने आपको बहुत बार बताया कि ई स्पोर्ट्स वाला माहौल ये लोग बना रहे हैं, तो उसके लिए यहाँ पर वेयर हाउसेज और इतने सारे कंपाउंड्स ऐड कर दिए कि भाई साहब मजा आ जाएगा कॉम्पिटिटिव प्लेयर्स को। तो गाइज आपको विंटर फेस्टिवल याद है? आपको ये ट्राम्स देखने को मिलते थे जिनके ऊपर चढ़ के आप लोग यहाँ से सीधा स्टालवर, यानी कि यासनाया से सीधा स्टालवर जाते थे। बस आपको इस ट्राम के अंदर आना है और इसको ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद ये जो ट्राम है ये चलने लगता था और यहाँ से सीधा आप लोग पहुंचते थे कहाँ पे, स्टालबर पे। तो गाइज ये चीज आप परमानेंटली ऐड कर दी है बिकॉज यहाँ से ठीक स्टालवर तक बहुत ही ऊंची जगह है और वहां पर जाने के लिए कुछ भी नहीं था। तो इसके लिए यहाँ पर इन्होंने बहुत ही सही चीज करी है कि इसको परमानेंटली ऐड कर दिया है। अब अगर आपको मैं मैप ध्यान से दिखाऊं तो पहली लोकेशन यासनाया से लेके आपको स्टालबर की ओर लेके जाती है, ठीक है, ये पहला चीज है। उसके बाद जो दूसरा लोकेशन है वो आपको स्टालबर से लेके अपना जो सेवर्नी है वहां तक दिखाई देगा, जो कि आप लोग मैप में देख सकते हो। और जो तीसरा है वो स्टालबर से लेके कामेशकी तक, यानी कि तीन जगह ये जो ट्राम है उसको ऐड किया गया है। ये ट्राम भाई काफी ज्यादा सही लगने वाला है और भाई मैं बता रहा हूं लोगों को बहुत पसंद आएगा।